वाही गुरुजी का खालसा वाही गुरुजी की फते आज्यसी सैन जिसनों नाई कहने साना बहुत समा पहला दी गल है एक राजा सी उस दी मुठी चाप्पी कार्ण वारते सैन नादा आदमी जो के जात दा नाई सी गुरु साव राजे कोड जाया कर्दा सी ओहो राजे दी बहुत सेवा कर्दा सी राजा उस दी सेवा तों बहुत खोश सी पारो हो पक्ती बहुत जादा कर्दा सी पमेव थनाल कम कर्दा सी पर मान विच हर समें ओस दी लेव गुरु साव नाल जुडी रह दी सी इस तरह करदें करदें बहुत समा बीत गया पक्ती विच परपक होन करके उसनों कई बार अपने तानते मान दिवी सुद नहीं सी रह दी एक बार सैन शाम दे समें राजे दी मुठी चापी कारण वास्ते राजे दी सेवा कारण वास्ते कर तो बाहर निकलिया तान उसने कुझ सिखा नु देख्या कुझ साथ संगत नु देख्या जो के उस दे कारबल आ रहे साना उस दी टोटी चोंपडी विच बहुत थोड़ी था सी उसने अपने विश्तरा चुक्या संता वास्ते नमे विश्तर लाए उत्थे ही बैठ गए सैन ए भी पुल लगया के मैं एक राजे दा नौकर हां क्योंके उसनो गुरु नाल बहुत ज़्यादा प्यार सी उन्ना ने संगत ने किया कि अप पाजन करिये जा सासंगत करिये ता सैन ने एक दाम ही संगत दी त्यारी कार दिती ते ओहो संगत बिच बैठ के सारी राद पाजन गौंदा रहा उद्दर गुरु साव ने सैन दारूपतार्न करके पैरे दार को दी लंगया राजे दी मुठी चापी किती कि राजे दे उस समय जिसनों अजकल कैंसर केहा जन्दा है पहला लोग इसनों राजन फोड़ा कहें दे सान वो निकले हो यासी जदों गुरु साव ने उस फोड़े उते हाथ मार्या राजे दी मुठी चापी किती ता ओ फोड़ा बिलकुल समाप्त हो गया उस दा श्रीर रोग हो गया बिना रोग तो हो गया कोई उसनों रोग ना रहा ता इस तरह राजे दे मान विच बड़ी खुशी होई सेन्ने मैंनू अज इन्नी चंगी तरह मेरी सेवा किती के मेरे फोड़े विच विलकुल भी दर्द नहीं हो रहा ता ओ देहके हरान हो गया उद्धर पारी संगत चली गई, सैन नो अपनी नवकरी दा नवकरी पेशा होन करके राजे वाली गाल जाद आई, कि वो एक राजे दा नवकर है, राजा उसनों सजा देवेगा, इस करके उसने नंगे पैर करके राजे दे दर्वार विच जाके माफी मंगनी चाहिए, पार कुदर्त कुछ होर ही मनजूर सी, सासंग कुछ समय लई होर उत्थे टिक गी, ते उन्ना ने दो कड़ी होर कीरतन कार्ण वास्ते केहा, सैन दाप में समा हो चुक्या सी, पार जदों उसनों सासंग दी गल कही, ता उसना मान बड़ा खुश होया, ते उसे थाउत ते फिर बैठ गया, ता इस तरह ता इकंटे लग गया, एक कड़ी दी बजाए नौकड़ गया, समाब्त हो गया, उस्तों बाद जो संगत आई सी, वो चली गई, उन्ना दे जानतों बाद सैन ने सोच्या, होन मैं जाके, राजे तुमा भी मंगा, क्योंके मैं सारी रात भी राजे को नहीं गया उस दी मुठी चापी नहीं किती, स्वेर भी स्वेर दे वेच वीटा इकंटे लेट हो गया, इस करके राजा मेनू अज जरूर कोई ना कोई सजा देवेगा, उद्धर राजे दे जाद राजन फोड़ा विलको ठीक हो गया, ता उसने देख्या, भी सैन ने इननी सेवा कित मेरी के मेरा सारा ही स्रीर कंगन वर्गा, दे रोगता हो गया है, रोग रहत मेरा सत्गुर, मेरे सत्गुर ने मैं इननो रोग रहत कर देता है, मेरा स्रीर रोग हो गया है, रोगा तो स्टकारा पा देता है, इस करके मैं सैन दा बहुत बहुत आ नवाद करांगा, उसने एक शोने दा हार लिया तो से सेन दे और बिदिग और मख ड कारन लग गा राजा जदोर हुज पैरेर दार को दी नंगर लग गा ता राजे ने पुच्छ भी सेन किनी समय आया सी गा तिव कहन लगा महाराज सेन stanante da तहां दिमुठी चापी किती, उसे समय बाफ्स हो गया सी, उदर सैन दे माण विच डार सी, सैन आया, उसने राजे दे, कोड गया, ते उस दे, चरना विच डिगण लगया राजे दे, महराज मेरे कोड़ों बड़ी बड़ी पोल हो गी, सात संगत कार्द्या, मैंनू पता ही लगया के इनना समाभीत चुक्का है, ता इस तरह उसने कहा, सैन तू मेरी बड़ी सेवा किती, मेरी बहुत मुठी चापी किती, देख जो मेरे राजन फोड़ा, निकला होया सी, कामर दे उत्ते, ओ बिलकुली समाथ हो गया, तू ता मेरी रात एननी सेवा किती, के उस दा नमों शान भी नहीं रहा, मैं बिलकुल अरोग हां, इस करके मैं खोश हो के, तेननों ए सोने दा हार पेट करन लगा हां, पर सैन सच्चा सी, उसने कहा भी मैं नहीं आया, राजे ने पहरे दारानों सद्या, तिन पहरे दार आये, तिन थां उत्तों हो के, ओना पेंदा सी, पहले ने कहा, हां महराज, सैन आया सी, मेरे कोडों लंगया सी, मेरे ना गल बात भी किती, दूसरे ने भी यही जवाब दिता, जिदो तीसरे कोड आये, ता तीसरे ने कहा, महराज, सैन ने खड के मेरे नाल, कुछ गलां भी कितना, ते तो हड़ी सेवा बारे भी मैंनू द आप रखी है इस करके राजे ने खोशो के सैंदे गल विच सोने दा हार पाया ते उसनों जिंगीरा नाम विच दित्गा उसतों बाद राजे नाई तों राजा बन गया इस करके अज कल भी कोई भी नाई नहीं कहेंदा आप उसे समय तों सैंदे ना तों ही साव लोक राजा नाईया नो राजा करन लग पई हाना वाही गुरुजी का खाल सावाही गुरुजी की फते के बुद्ट